आज मैं अपने बच्चों के डिमांड पर choco lawa की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप ये देखिए कितना ये चॉकलेटी है और गर्मा गर्म जब आप इसे खाएंगे तो मतलब आपको क्या मैं बताऊँ, आप ये खुद से जब बनाएंगे, ट्राई करेंगे तब आपको पता चलेगा। मतलब घर के बेसिक इंग्रेडिएंट्स अब बहुत कम समय में ये बनने वाली choco lawa बहुत ही टेस्टी बनती है और जब चाहे आप बना सकते हैं। मतलब इस, इसे आप बहुत कम पैसे में बना सकते हैं। तो फिर चलिए यहाँ पे मैं डार्क कंपाउंड chocolate ले रही हूँ। इसे मैं हंड्रेड ग्राम्स ले रही हूँ। इसे मुझे मेल्ट करना है तो मैं एक स्टील के बाउल में इसे डाल रही हूँ। साथ ही यहाँ पे मैं दो चम्मच बटर ले रही हूँ। कोई भी बटर आप ले सकते हैं, मैं यहाँ पे अमूल का ले रही हूँ। और पानी यहाँ पे मैं पहले से गर्म करने के लिए रखी थी एक पैन में। इसके ऊपर ही मैं chocolate वाला बाउल रखूँगी और इसे मेल्ट करूँगी। मतलब इसे डबल बॉयलर बोलते हैं, जो मैं यूज़ कर रही हूँ तरीका डबल बॉयलर। आप चाहें तो ग्लास के बाउल में डालकर माइक्रोवेव में भी एक मिनट डेढ़ मिनट में इसे मेल्ट कर सकते हैं। तो धीरे धीरे इसे चलाते हुए मैं इसे मेल्ट कर रही हूँ। जब तक कि बटर और chocolate अच्छी तरह मेल्ट ना हो जाए तब तक मैं इसे गरम डायरेक्ट फ्लेम पर इसे मेल्ट नहीं कीजिएगा, नहीं तो जल जाएगा। इसलिए इसे पानी के ऊपर ही रखकर बॉईल करते हुए पानी पर ही इसे मेल्ट करना होता है। तो यहाँ chocolate तो अच्छे से मेल्ट हो गया। अब यहाँ पे मैं दूध ले रही हूँ। दूध जो है वो रूम टेम्परेचर का ही है, वो भी लेकर करीब मैं एक मिनट डेढ़ मिनट करीब दो मिनट बोल सकते हैं इसे मैं chocolate के साथ अच्छे से मेल्ट कर रही हूँ। मतलब अच्छी तरह chocolate में मिक्स हो जाएगा। मिल्क जो है पूरा एकदम चॉकलेटी टाइप से हो जाएगा, थोड़ा थिक भी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लगातार चलाते हुए chocolate, बटर और दूध को मिक्स कर ली हूँ और गैस को ऑफ़ कर देती हूँ। ऑफ़ होने के बाद इसे अच्छी तरह ठंडा होने देंगे, मतलब पूरी तरह ये ठंड हो जाए तब तक वेट करेंगे। तो ये अच्छी तरह ठंडा हो गया, मैं बस एक बार मिक्स कर ले रही हूँ। यहाँ पे मैं छलनी डाल रही हूँ। कोई भी baking आइटम के लिए छलनी छानना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं सॉरी आधा कप मैदा ले रही हूँ, आधा कप पिसा हुआ चीनी ले रही हूँ। नॉर्मल चीनी को मैं मिक्सी में पीस कर पाउडर बना ली हूँ और आधा चम्मच baking पाउडर ले रही हूँ। सभी को मैं पहले छान लूँगी। उसके पहले साथ ही यहाँ पे मैं कोको पाउडर भी डाल रही हूँ। कोको पाउडर जो है मैं ये वाली ब्रांड का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह मैं छान लूँगी। तो बेक करने के लिए ना छानने वाला प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये आप स्किप नहीं कीजिए। और मेरा बर्तन थोड़ा छोटा हो गया इसलिए थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, पर <laughs> कोई बात नहीं, मैं मैनेज कर लूँगी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा नहीं बनाना था, इसलिए मैं छोटे बर्तन में ही कर रही हूँ। और यहाँ पे सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मैं छान ली हूँ। जो बचा हुआ उसे भी चम्मच की मदद से मैं मिक्स कर लेती हूँ। और अब ड्राई और वेट इंग्रेडिएंट्स को मैं एक साथ मिक्स कर लेती हूँ।
एक ही डायरेक्शन में मिक्स कीजिएगा। baking के लिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप जब बैटर को मिक्स करते हैं तो एक ही डायरेक्शन में करना चाहिए। तो यहाँ पे मैं बैटर को अच्छी तरह मिक्स कर ली और ये जो choco lawa का जो बैटर है वो cake से थोड़ा डिफरेंट रहेगा, मतलब थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में रहता है। cake का जो बैटर होता है थोड़ा सा थिक होता है और यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा बहुत थोड़ा डिफरेंस होता है। तो ये देखिए बैटर जो है वो ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। और यहाँ पे मैं आधा कप ही मैदा यूज़ की हूँ। ये देखिए बैटर जो है ऐसा थिक होना चाहिए। तो मैं बता रही थी कि आधा कप बैटर में मैं यहाँ पे करीब सात कप रेडी कर रही हूँ choco lawa. तो उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर सकते हैं, मतलब आप कर सकते हैं कि कितने बैच में आपको कितने सारे कप रेडी करने हैं। मतलब आधा कप में यहाँ पे सात लग रहे हैं तो एक कप में आप पंद्रह choco lawa आप बना सकते हैं। तो अगर आप पार्टी के लिए प्लान कर रहे हैं तो इस तरह का कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो ये जो choco lawa का जो बैटर है वो ऊपर तक नहीं भरेंगे, थोड़ा-थोड़ा छोड़ देंगे क्योंकि ये थोड़ा फुल कर ऊपर आएगा। जब इसे हम बेक करने के लिए रखेंगे तो ये थोड़ा ऊपर आएगा, इसलिए पूरा भरना नहीं होता है। तो सभी में मैं बराबर बराबर बैटर को भर दी हूँ। अब मैं पहले से प्री हीट करने के लिए एक कढ़ाई को रखी थी जिसका थिकनेस थोड़ा थिक है और करीब दो से चार मिनट ही मैं प्री हीट की हूँ और इसके अंदर सिर्फ स्टैंड रखी हूँ। और यहाँ पर मैं प्लेट इसलिए रख रही हूँ क्योंकि पेपर कप के सपोर्ट के लिए मैं यहाँ पर कप यूज़ कर रही हूँ ना, इसलिए इसके सपोर्ट के लिए मैं यहाँ पर प्लेट रख रही हूँ। अगर आप कन्वेक्शन मोड में उसका भी बता दूँगी क्या टेम्परेचर चाहिए। और इसे ढक कर लो मीडियम फ्लेम पे मैं करीब दस मिनट पंद्रह मिनट बेक करूँगी। ऊपर से देखिए ये थोड़ा लिक्विड ही है तो मैं पाँच मिनट इसे और बेक करूँगी। मतलब जब ऊपर वाला लेयर सेट हो जाए तब तक इसे बेक करेंगे। बस मैं पाँच मिनट सेट बेक की हूँ और, और अब ये देखिए ऊपर वाला लेयर सेट हो गया और हाथ में भी नहीं लग रहा है। बस यही इसकी पहचान है। अंदर से थोड़ा लिक्विड, अगर आप पोक करेंगे तो अंदर से थोड़ा लिक्विड ही रहता है। और गैस को मैं ऑफ़ कर दी और इसे गर्मा गर्म आप एंजॉय कीजिए, इसको थोड़ा भी वेट नहीं कीजिए। और अगर आप ओवर कुक करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ये muffin में चेंज हो जाएगा, इसलिए ओवर बेक नहीं करना है, थोड़ा कम ही बेक करना है। और ये देखिए कितना लिक्विड ही, कितना टेस्टी है। तो अब आपको जब भी choco lawa खाने का मन हो तो ज़रूरत नहीं है कि उसके लिए आपको Domino's जाना पड़े या बाहर दुकान से लाना पड़े। आप घर में बस 20 मिनट के अंदर, 20 मिनट के अंदर आप choco lawa करीब सात से दस रेडी कर सकते हैं। और अगर आप पार्टी भी प्लान कर रहे हैं तो भी आप ये प्रिपेयर कर सकते हैं। बहुत जल्दी बनने वाली है और बहुत टेस्टी है। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching.